नमस्कार, आप देख रहे हैं गितांश टीवी, मैं हो पुनी जैस्वाल प्रतुत है समाचार रंका से हमारे गितांश टीवी के सनमदाता परमोत कुमार यादों की रिपोर्ट रंका परखंड के खपरो पंचायत के सुनकुरुवा गाओं में निर निर्मल योजना का हुआ हाथी का दाथ साबित इस चिल्टिलाती धूप में लोगों हाँ पानी के लिए तलप रहे हैं इन सबसे निजात के लिए सरकार की बोर से निर निर्मल योजना गाओं गाओं में चालू किया गया था यह योजना 29,12,000 रुपई की लागत से लाया गया था ताकि इस योजना में जो गाओं में पानी की समस्या बनी हुल है उससे लागू कर गाओं के ग्रामिनों से निजात दिला कर सके इसमें हम लोग जानता बहुत खुस हुए इसमें कि ताकि हम लोग के पानी भी आच्छा निकला इसमें पानी भी निकला इसमें प्रोटीवाजी से बनाए इसको सब लोग गाओं मील करके इसको बनवाया अची ठंक से लेकिन पाइप सेटिंग नहीं होने के कारण माई पंप एस्वाइपनि पे निग लग हैं कि ले गया है यहां का यहां किया है तो अब लोग przypad मुख्या चाहते हैं पाइप चाहिए हम लोग 130 आदमी पाशा दिये हैं इसमां हम लोग के कनसकन घर-घर सारे चर्टों सुरुपे दिये हैं घर-घर हम लोग कनसकन चाहिए ठेकेदार के द्वारा सिर्फ अपने जेब भरने का काम किया गया है गरामिनों ने बताया कि पानी टंकी के बनने से स्वंपुर्वा गाम के गरामिन बहुत थे 113 व्यक्ति के कनेक्शन के नाम पर शुकर लिया गया और आज दो साल होने जा रहा है ना तो हम लोगों को कनेक्शन मिला नहीं इस प्रकार ठेकेदार सरकार का भी पैसा से अपना जेब भरा गरामिनों का भी कनेक्शन के नाम पर पैसा की ठगी की इस से स्वंपुर्वा ग झाल झाल